Hello guys, welcome to IFAS. तो आप में से बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जो CUET 2022 को टारगेट कर रहे हैं और आप सभी को पता ही है कि ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुके हैं और हम कह सकते हैं कि जुलाई के लास्ट वीक या कह सकते हैं थर्ड वीक तक CUET 2022 PG का एग्ज़ाम हो जाएगा। तो आप में से बहुत सारे स्टूडेंट को ये डाउट था कि आपको पता ही है कि यहाँ पर जब आप इस एग्ज़ाम को दोगे तो यहाँ पर CENTRAL UNIVERSITIES भी पार्टिसिपेट कर रही हैं इस बार CUET के अंदर। तो आखिर ये CENTRAL UNIVERSITIES होती क्या हैं, तो आज के सेशन में हम जानेंगे CENTRAL UNIVERSITIES के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को और देखते हैं आखिर CENTRAL UNIVERSITY होते क्या हैं। तो यहाँ पर गाइस सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं CENTRAL UNIVERSITY या यहाँ पर देख सकते हैं CENTRAL UNIVERSITIES और union, union universities in India are public university. तो हम कह सकते हैं जो CENTRAL UNIVERSITY क्या है, एक पब्लिक यूनिवर्सिटी है which is established by an act of parliament are under the purview of department of higher education in the ministry of education. तो हम ये कह सकते हैं कि CENTRAL UNIVERSITY एक पब्लिक यूनिवर्सिटी है जिसे जो किसके अंडर आती है, डिपार्टमेंट ऑफ हायर एजुकेशन, जिसे कौन देखता है, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन। अब बात करते हैं कि यहाँ पर आप देख सकते हो in general universities in India are recognised by the University Grant Commission UGC which draw its power from the University Grant Commission Act 1956। तो नॉर्मली हम देखते हैं यूनिवर्सिटी को कौन ऑपरेट करता है, कि कौन उन पर नज़र रखता है, यूजीसी, जिसे हम यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन कहते हैं। तो यहीं पर आप देख सकते हो in addition 15 professional council councils are establish controlling. तो यहाँ पर 15 प्रोफेशनल काउंसिल काउंसलिंग आई हैं जो क्या करते हैं, इस्टेब्लिश करते हैं, कंट्रोल करती हैं with different aspects of accreditation and coordination. और यहीं पर अगर बात करें CENTRAL UNIVERSITIES in addition are covered by CENTRAL UNIVERSITIES Act 2009 which regulates their purpose, power and governance ETC। तो यहाँ पर हम इन शॉर्ट ये कह सकते हैं CENTRAL UNIVERSITIES क्या होती हैं, एक पब्लिक यूनिवर्सिटी होती हैं जो किसके अंदर आती हैं, डिपार्टमेंट ऑफ हायर एजुकेशन के अंदर आती हैं। तो यहाँ पर आप कह सकते हो कि हमारे इंडिया में बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे होते हैं, मतलब हो सकता है कोई पिछड़े हुए जगह से हो, कोई सिटीज़ हो, तो सबको एक कॉमन प्लेटफॉर्म मिले, मतलब सबका सिलेबस सेम हो, कोई एग्ज़ाम चाहिए था। तो ये CENTRAL UNIVERSITIES क्या हैं, एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करते हैं सारे स्टूडेंट के लिए जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से किया जाता है। तो आई होप इस वीडियो के थ्रू आपको क्लियर हो गया होगा कि आखिर CENTRAL UNIVERSITIES क्या होती हैं। तो आज के सेशन में इतना ही। So thank you so much, bye bye and happy learning.